सिरोली सिमावर्ती सोनभद्र शक्ती नगर आम आग्मी पार्टी के जिलाव पाध्यक्ष रवन कुमार ने कहा कि योगी भाबा शहित किसानों के प्रती सवेदना प्रकट करने वाले समुझा विपक्ष को बंदक बनाने का काम कर रही है दोशी स्वतंतर रूप से अब भी गुम रहे हैं आम आग्मी पार्टी के राश्र प्रवक्ता एवं उत्तर प्रदेश प्रभारी को संजे सिर सहीत जिला अध्यक्ष नीरच पांडे जिला महासचिव रमेश कोतम की निर्देशन में जिला पाध्यक्ष दुद्धी विधास प्रभारी श्रवन कुमार की अध्यक्ष प्रदेशन में भाजपा के केंद्रे ग्रह राच्ष मंत्री के बेटे वं गुंडे द्वारा लखिम पुर्खीरी में हुए किस्तानों की गाड़ी से रोंद कर हुई निर्मा भद्या के खलाफ विरोर प्रदेशन रेली वं दिव समाप्त हुआ जहां दिवंगत किसानों की आत्मा की शांती के लिए प्रदर्शन कारियों द्वारा दो मिनिट का मोंड़का गया काईक्रम में तानशाही सरकार के विरोध में जीला उपात्यक श्रवन कुमार ने दोशिक के इंट्री ग्रहर राच्ष मंत्री के बेटे की रफ्तारी की मांग करते हुए किसानों को न्याय देने की बात कही साधी सांसर स्वंचे जी की पचास घंटे से अधीक की अकारण हिरासत में रखने का विरोध दर्श कराया और कहा कि प्रदेश की भाचपा सरकार पुलिस तंत्र का गलत उप्योग करते हुए गोशियों को सरक्षन प्रदान करने का काम कर रही है भाचपा की सरकार में अपरादी को खुले आम घूमने की छूट बिली है जिसका प्रत्यक्ष प्रमाम किसानों के हत्यारों पर नाम जग 302 हत्या का मुखत्मा एफ़ायर लिखे जाने के बाद भी अपरादी अभी भी खुले आम प्रोश्व्यात है गिरिफ्तार तक नहीं किया जाता है और उसके बड़ाई स्थिपादेने के मंतरी साहभ यह करते हैं कि मेरा बेटा तो वहां मोजवीद था जबकि सारे साच्ष इतने सारे वीडियो और इतने परतेक्ष दरसी वहां पर यह बयान देते हैं कि उनके बेटे वहां पर थे और उनकी गाड़ी से ही किसानों की रौंद करके हत्या हुई है इसके बावजूद सरकार और बाकी आन ने कोई भी जो जम्मेधार बेक्तियां के कानों पर जूतक नहीं रेंग की है इसके लिए हम सब आमाधी पार्टी के करमट साथी कारेकरता जुजहारू जो लोग हैं वो सार अपने सांसद स्री संजय सिंग्जी के समर्थन में जो कि आज वहां 50 गंटों से उनको रोका गया था आज जाके उनको अनमत दी गई है और वह गड़ना अस्तल्प के लिए रवाना हो चुके हैं इससे पूर्व बिना कारण बताये हुए बिना किसी डोटिस के उनको गिरि इतने ही पच्छी पार्टिया हैं उन सब को इन लोगों ने नजर बंद कर दिया घरों में या पिर उनको गिर्फताई कर ली थी तो आप ही बताएं कि ऐसे ही चाना साही सरकार में कैसे लोग तंतर जीवित रह सकता है हम सभी आम आदमी के पार्टिर के कारे करता और आम जं इन लोगों को अपना इंटर्व्यू देता फिर रहा है हम सारे कारे करतागर्ण हम सारे भी पक्षीगर्ण इस चीज के मांग करते हैं कि 302 का मुकदमा होने के बावजूद भाया होने के बावजूद आखिर वो कौन सी सक्तिया है जिसके कारण उसको हाथ तक नहीं एक पत्रकार की भी हत्या हुई है हमारे जितने मीडिया बंदु हैं वह इस बात को गौण फरमाएंगे कि वहाँ पर के पत्रकार की भी प्लीट प्लीट कर हत्या करती जाती है किसानों के कालों को गाड़ियों से रौंद दिया जाता है और उसके बावजूद उनको गोलिय मार दी जाती है सिंग्रोलिस चोपेंद्र दूबे की ये रिपोर्ट